प्यारे बच्चों, स्वागत है आपका आपके अपने परिवार भारतवर्ष classes में। तो प्यारे बच्चों, इस वीडियो में हम कक्षा पाँच हिंदी के पाठ नौ काबुलीवाला के मोस्ट इम्पोर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस को करेंगे। ये वीडियो आप सभी के वीकली टेस्ट के लिए, हाफ ईयरली एग्ज़ाम के लिए और फाइनल एग्ज़ाम के लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट है बच्चा। आपके आपके एग्ज़ाम में ऑब्जेक्टिव प्रश्न में से इस प्रकार के प्रश्न पूछे जाएंगे और इस पार्ट से जितने भी Mcq क्वेश्चन बनते हैं मैंने इस वीडियो में कवर किया है। तो जल्दी से आप सभी इस वीडियो को पहले तो लाइक कर दीजिए और अपने अपने दोस्तों को, मित्रों को शेयर कर दीजिए। चलिए बच्चा स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न आप सभी के सामने है। प्रश्न कहता है, मिन्नी कितने वर्ष की थी? विकल्प दे रखा है दस, नौ, पाँच या ग्यारह। बताइएगा। बिल्कुल सही, मिन्नी पाँच वर्ष की थी। पहले ही पंक्ति में लिखा गया है कि मिन्नी पाँच वर्ष की थी और यह बहुत ही यहाँ पे सवाल पूछती थी, है ना, हमेशा सवाल पूछती थी, तरह तरह के प्रश्न पूछती थी अपने पिताजी से। दूसरा है, रामदयाल क्या था? हलवाई, दरबान, पुलिस या चोर? तो रामदयाल दरबान है। मिन्नी बोलती है अपने पिताजी से कि रामदयाल दरबान काक को कौवा बोलता है। यहाँ पे कलकत्ता में कौवा को काक बोलते हैं, तो वो रामदयाल दरबान काक को कौवा बोलता था, तो ये प्रश्न पूछती है। आकाश में हाथी सूंड से पानी फेंकता है, यह कौन कहता है? मिन्नी, भोला, रामदयाल या कोई नहीं? तो यह बात मिन्नी बोलती है कि आकाश में हाथी सूंड से पानी फेंकता है, ठीक है। मिन्नी का घर किसके किनारे था? जंगल, सड़क, समुद्र या कोई नहीं? तो मिन्नी का जो घर है वो सड़क किनारे था। तरह तरह के व्यापारी वहाँ पे अपना सामान बेचने के लिए आते थे, जिसमें से काबुली वाला भी आता है और मिन्नी की दोस्ती काबुली वाले से होती है। काबुली वाला क्या बेचता था? खिलौने, मेवे, गुपचुप या कोई नहीं? तो खिल यहाँ जो काबुली वाला है वो मेवे बेचता था। इसके अलावा वह किशमिश, बादाम इत्यादि बेचता था। तो बी विकल्प सही हो जाएगा। छठा प्रश्न दे रखा है, काबुली वाले का क्या नाम था?
हसमत, रहमत, अकबर या अली। क्या होगा बच्चा? बिल्कुल सही, उसका नाम रहमत होता है। काबुली वाले का नाम रहमत होता है। रहमत को कौन पकड़ के ले जा रहे थे? सिपाही, दरबान, नेता या अभिनेता? तो एक सुबह मिन्नी के पिताजी शोरगुल सुनते हैं और देखते हैं कि दो सिपाही रहमत को पकड़कर ले जा रहे हैं, क्योंकि उसने किसी को छुरा मार दिया है, क्योंकि उसने खून कर दिया है, तो सिपाही पकड़ कर ले जा रहे थे। आठवां प्रश्न है, रहमत कहाँ रहता था? काबुल, जापान, अमेरिका या इनमें से कोई नहीं। तो रहमत काबुल में रहता था, इसीलिए उसके काबुली वाला कहते हैं। काबुल में रहता था इसीलिए काबुली वाला। भारत में रहता तो भारतीय, जापान में रहता तो जापानी, चीन में रहता तो चीनी, नेपाल में रहता तो नेपाली बोलते हैं। अगला प्रश्न है, लेखक का मिन्नी से क्या संबंध था? पुत्री, माँ, बहन या चाची? तो मिन्नी लेखक की पुत्री थी। वह बोलता है कि मेरी पुत्री मिन्नी पाँच बरस की थी, यानी वह उसकी पुत्री थी। बी विकल्प, यहाँ पे ए विकल्प बिल्कुल सही होगा। दसवां प्रश्न है, काबुली वाला जेल से बाहर कब आया? बताइए, काबुली वाला जेल से बाहर कब आता है? जो रहमत होता है। जब मिन्नी स्कूल जाती थी, जब मिन्नी की शादी हो रही थी, जब मिन्नी छोटी थी या कोई नहीं। बिल्कुल सही बच्चा, जब मिन्नी की शादी हो रही थी तब वह बाहर आता है। ग्यारहवां प्रश्न है, इनमें से कौन पत्र बांटता है? जो खत बांटता है, चिट्ठी पहुंचाने का काम करता है। डॉक्टर, पुलिस, डाकिया या इनमें से कोई नहीं। सही विकल्प यहाँ पे सी होगा, डाकिया पत्र बांटता है या फिर खत बांटता है। बारहवां प्रश्न दे रखा है, पटना का पुराना नाम क्या था? मद्रास, पाटलिपुत्र, डाल्टनगंज या बम्बई? तो पटना का पुराना नाम पाटलिपुत्र था, ठीक है। चेन्नई का पुराना नाम मद्रास था, यहाँ पे आपको याद रखना है। और मेदिनी नगर, मेदिनी नगर का पुराना नाम यहाँ पे डाल्टनगंज था। मुंबई का पुराना नाम बम्बई था, तो याद रखना है आपको। तेरहवां प्रश्न है, नेपाल में रहने वाले व्यक्ति को क्या कहेंगे? नेपाली, भारतीय, अमेरिकन या हिंदुस्तानी? तो देखिए, नेपाल में रहने वाले को नेपाली, भारत में रहने वाले को भारतीय भी बोलते हैं, हिंदुस्तानी भी बोलते हैं, और अमेरिका में रहने वाले को अमेरिकन बोलते हैं। कहाँ रहने वाले को? अमेरिका में।
अगला प्रश्न आप सभी का होमवर्क है, आपको यहाँ पे होमवर्क करके यहाँ पे कमेंट करना है, काबुलीवाला पाठ के लेखक कौन है। आपको इसका होमवर्क बताना है कि इसका होमवर्क, इसका आंसर क्या होगा। आप सभी सर्च कर सकते हो इंटरनेट में काबुलीवाला पाठ के लेखक। देखते हैं कितने बच्चे यहाँ पे होमवर्क करते हैं। पंद्रहवां प्रश्न है, पश्चिम बंगाल का प्रमुख व्यंजन क्या है? व्यंजन यानी खाने का प्रमुख खाना क्या है, यहाँ पर विशेष रूप से क्या लोग खाते हैं, आप सभी को बताना है। पश्चिम बंगाल का यहाँ पे विशेष व्यंजन क्या है बताइए। तो आप लोगों को वीडियो कैसी लगी बच्चा, लाइक कीजिएगा और इसकी पीडीएफ हमारे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर लीजिए। पहले तो आप सभी जितने भी बच्चों ने टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है, आप सभी ज्वाइन कीजिए। डिस्क्रिप्शन में जाइए, लिंक से चेकआउट कीजिए और ज्वाइन कीजिए और टेलीग्राम से पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिए। Thank you बच्चा। इसके बाद आपको अगले वीडियो में पाठ, अगला पार्ट दस के को यहाँ पे Mcq क्वेश्चन बताया जाएगा। Thank you बच्चा।